नमस्कार साथियों, देखिए मित्रों, आज आपको एक ऐसी महत्वपूर्ण बात बताने जा रहा हूं कि आप पूरा वीडियो बहुत अच्छे से देखते हैं तो आपका फ़र्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड ये दोनों एग्जाम क्वालिफाई करना बहुत आसान हो जाएगा। मतलब ये समझ लीजिए कि एक तरह से ये की है एग्जाम को क्वालिफाई करने की, ये चाबी है। तो पूरे वीडियो को बहुत अच्छे से देखिएगा, अच्छे से सुनिएगा, वीडियो को लाइक जरूर करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। और इसके साथ ही एक क्वेश्चन भी आपसे पूछते हैं कि अभिनव भरताचार्य की जो उपाधि है वो किस शासक की थी? अभिनव भरताचार्य। तो ये कमेंट करके बताइएगा। देखिए आज का वीडियो किस चीज से संदर्भित है, किससे मतलब है, क्या है आज का वीडियो में। कई बार विद्यार्थी पूछते हैं कि सर हम तैयारी कहां तक करें, किस लेवल तक की तैयारी करें कि हमारा सिलेक्शन हो जाए। अब एग्जाम में आप कई बार देखते हैं कि कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं वो हमेशा रिपीट होते हैं और वो 95% विद्यार्थियों को आते हैं वो क्वेश्चन। कुछ क्वेश्चन उसमें ऐसे होंगे जो 40 से 45% विद्यार्थी ही उस क्वेश्चन को कर पाएंगे और कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो 4 से 5% या यूं कहे 1 से 2% विद्यार्थी ही उन क्वेश्चन को कर पाएंगे। तो आज मैंने अलग-अलग जो है वो बनाए हैं क्वेश्चन अलग-अलग लेवल के, और कि किस लेवल तक की आपको तैयारी करनी चाहिए, किस स्तर तक आपको पढ़ना चाहिए कि एग्जाम के अंदर आपका सिलेक्शन हो जाए। तो आज हम उस चीज के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले मैंने क्वेश्चन लिया है कि महाराणा प्रताप का जन्म किस दुर्ग में होता है। अब ये क्वेश्चन, अब देखिए ये पेपर मैं कोई इसलिए आपसे नहीं ले रहा हूं कि मुझे ये जानना है कि आपके 10 में से कितने सही होते हैं। ये पेपर इसलिए नहीं बनाया, ये क्वेश्चन मैंने अलग-अलग बनाए हैं ताकि मैं आपको ये बता सकूं कि कौन से क्वेश्चन आपका सिलेक्शन करवाते हैं और किस किस तरह के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आपको बस इस वीडियो को अच्छे से सुनना है, अच्छे से देखना है। तो ये जो क्वेश्चन है, ये मेरा ये मानना है कि 99% विद्यार्थियों को ये क्वेश्चन पता होगा। राजस्थान के कम से कम 99% या 95% तो आप कम से कम मानिए जिन विद्यार्थियों को यह मालूम है कि हाँ महाराणा प्रताप का जन्म किस दुर्ग में होता है। अगर नींद में भी उनको उठा के पूछेंगे तो वो ये कह देंगे सर कुंभलगढ़ के बादल महल में महाराणा प्रताप का जन्म हुआ था। सही उत्तर क्या है? कुंभलगढ़। अब एक क्वेश्चन मैं और ले रहा हूं कि महाराणा प्रताप के हाथी का नाम था। अब ये क्वेश्चन एग्जाम में निश्चित रूप से आए हुए तो होंगे, हालांकि मैंने तो इनको बना के लिखा है, लेकिन ये 100% ये एग्जाम में क्वेश्चन आए हुए हैं इस तरह के। तो महाराणा प्रताप के हाथी का क्या नाम था? आपसे नींद में भी उठा के पूछे तो आप बता दोगे सर महाराणा प्रताप के हाथी का नाम था राम प्रसाद। और जो जब अकबर ने, जब अकबर के पास इस हाथी को लेकर के गए तो अकबर ने इसका नाम बदल के रख दिया था पीर प्रसाद।
अब ये वाले जो क्वेश्चन है दोनों, जैसे एक उदाहरण के तौर पर मैं कहूँ तो इनका उत्तर 95 परसेंट विद्यार्थियों को आता है। वो बात अलग ही है कि एग्ज़ाम के दबाव के कारण या कुछ लापरवाही के कारण घोड़े की जगह हाथी का नाम कर देंगे, हाथी की जगह घोड़े का नाम कर सकते हैं, एक दबाव के कारण या लापरवाही से। लेकिन मालूम ये कम से कम पिचानवे परसेंट विद्यार्थियों को है। ये क्वेश्चन जो है, ये कभी भी एग्ज़ाम में आपका सिलेक्शन करवाने वाले क्वेश्चन नहीं है। मैं जो बोल रहा हूँ बहुत ध्यान से सुनना, ये क्वेश्चन आपका कभी एग्ज़ाम में सिलेक्शन नहीं करवाते। हाँ, अगर ये गलत हो गया, ये गलत अगर हो गए तो उसकी भरपाई करना बहुत मुश्किल होता है। लेकिन अगर आपके ये सही भी हो गए तो आपने कोई बहुत बड़ा महान काम नहीं कर दिया। इन क्वेश्चन को करने के लिए आप ये नहीं कह सकते कि मैंने कितनी ही रातें काली की थी, कितनी रातें मैं पढ़ता रहा, जागता रहा, नहीं। तो ये क्वेश्चन ऐसे प्रश्न है जो हर विद्यार्थी जब बाहर आएगा कहेगा हाँ यार मुझे इतने आते थे, ये वाला तो मेरा सही हुआ है। तो उसमें कोई बहुत ज्यादा गर्व महसूस मत कर लेना अपने आप पे अगर आप ये वाले क्वेश्चन, अगर इस तरह के क्वेश्चन अगर सही कर देते हैं तो। क्यों? क्योंकि ये क्वेश्चन 95% विद्यार्थियों के सही ही होंगे। तो लेकिन अगर गलत हो गया इनमें से कोई, इस तरह के प्रश्न अगर आपके गलत हो जाते हैं तो फिर उसकी भरपाई नहीं हो सकती। नेक्स्ट क्वेश्चन मैं जो मैंने बनाया है, खानवा युद्ध में राणा सांगा का सेनापति था। अब आपसे नींद में भी उठा के पूछोगे, आप कहोगे सर हसन खां मेवाती था। 95% विद्यार्थियों को यह क्वेश्चन मालूम है। तो यह प्रश्न आपकी मन की संतुष्टि के लिए बहुत अच्छा है कि हाँ देखिए हम ये करके आगे। कुछ स्टूडेंट लापरवाही में हकीम खान सूरी इसका उत्तर कर सकते हैं, लेकिन बच्चे बच्चे को भी पता है कि राणा सांगा का सेनापति कौन था और महाराणा प्रताप का सेनापति कौन था। महाराणा प्रताप का सेनापति था हकीम खां सूरी, वो जो हल्दी घाटी के युद्ध में, और खानवा युद्ध में राणा सांगा का सेनापति था हसन खां मेवाती। ये ऐसे क्वेश्चन है जो आपका सिलेक्शन करवाने वाले क्वेश्चन नहीं होते। ये क्वेश्चन वो क्वेश्चन नहीं है कि इनके, इन पर मेरिट बेस होगी। क्यों? क्योंकि 95% विद्यार्थी इन प्रश्नों का उत्तर सही ही करेंगे। अब हम आगे आते हैं। जहांगीर ने राय सिंह को 1606 में कितने का मनसबदार बनाया था? अब आपको, और ये RPSC nd grade का जो फ़र्स्ट पेपर है उसमें सिलेबस में राय सिंह है आपके, बीकानेर का जो शासक है राय सिंह। ये क्वेश्चन जो ही मैंने लिखा, पचास परसेंट विद्यार्थी तो यहीं से बाहर हो गए। अब उनको इस, मुझे पता है आप में से भी कितने विद्यार्थी अगर हज़ारों देखेंगे तो लगभग आधे ही होंगे, या फिर मैंने अगर कहीं किसी वीडियो में बताया है, या फिर आपने अगर अच्छी ऑथेंटिक पुस्तकों का अध्ययन किया है तो तो आपको यह प्रश्न आएगा, नहीं तो आपको इतनी आसानी से नहीं आएगा। तो लगभग 40 से 45 परसेंट स्टूडेंट मान लीजिए जो इस प्रश्न को कर पाएँगे। तो जैसे कितने का मनसबदार बनाया था जहांगीर ने? पाँच हज़ार का मनसबदार बनाया था किसको? राय सिंह को। 1605 में अकबर की मृत्यु हो गई थी और जहांगीर जो राय सिंह, जहांगीर जो है वो राय सिंह पे बहुत ज़्यादा विश्वास करता था, मान सिंह पर उतना विश्वास नहीं करता था। इसलिए जब अकबर की मृत्यु हो जाती है तो अकबर की मृत्यु के बाद में मान सिंह को वो सम्मान नहीं मिला किसके कार्यकाल में? जहांगीर के कार्यकाल में, जो अकबर के समय मान सिंह को मिला। यहाँ तक कि अकबर ने अपने मरने से पहले मान सिंह को सात हज़ार तक का मनसबदार बना दिया था। अब तक का सर्वश्रेष्ठ अगर किसी को मनसब मिला था तो वो सात हज़ार का पद था किसी हिंदू शासक, वो भी इसमें राजपुताना में। तो ये आपको ध्यान में रखिएगा, मनसब एक क्या होता था, एक पद होता था जिसमें दो चीज़ें होती थी, एक तो जात, एक सवार। तो ये प्रश्न जो है ये आपका Selection करवाने वाले प्रश्न हैं। ये प्रश्न जो होते हैं आपको धीरे धीरे अपने Selection के नजदीक लेकर के जाएँगे। नेक्स्ट प्रश्न आता है कि राणा कुंभा द्वारा रचित संगीत राज का कौन सा भाग नहीं है? ये उन प्रश्नों में है जो 25 से 30 परसेंट केवल विद्यार्थी इनका सही उत्तर कर पाएँगे, 25 से 30 या इससे भी कम। तो अब जैसे मान लीजिए इस प्रश्न का सही उत्तर जो है वो क्या है, कौन सा भाग नहीं है। अब किसी ने अगर ये पढ़ा हुआ नहीं है तो मैं बता सकता हूँ वो तुक्का क्या लगाएगा, वो लगाएगा रस रतन कोश, अगर इसने ये पढ़ा हुआ नहीं है तो। लेकिन अगर पढ़ रखा है तो उसको पता है कि कुंभा रतन कोश नाम से इसमें संगीत राज का कोई भी भाग नहीं था। ये तो कुंभा रतन कोश मैंने यूँ ही बना के लिखा है इसमें उत्तर जो है। तो जिनका पढ़ा हुआ नहीं है, सिर्फ़ राणा कुंभा पढ़ रखा है, उनके संगीतराज ग्रंथ के कितने पाँच भाग है, पाँचों का नाम क्या है, अगर उसको पता नहीं है, क्योंकि संगीतराज ग्रंथ किसका है, राणा कुंभा का, ये पता है सबको। सिर्फ़ इतना ही अगर आपसे पूछा जाए तो ये स्टूडेंट पहुँच जाएँगे सत्तर से अस्सी परसेंट तक का ये सही हो जाएगा। लेकिन संगीतराज का कौन सा भाग नहीं है, तो अब इसमें साठ सत्तर परसेंट विद्यार्थी वहीं से बाहर हो गए। और जिनका पढ़ा हुआ नहीं है तो मुझे पता है वो तुक्का क्या लगाएँगे, वो यही लगाएँगे रस रतन कोश, कि कुंभा है तो कुंभा तो होना ही चाहिए, ऐसा नहीं होता है। रस रतन कोश इसका सही, इसका कुंभा रतन कोश जो है ये सही उत्तर है, ये नहीं था, बाकी तीनों थे और बाकी दो और भी थे।
ये आपके सिलेक्शन करवाने वाले प्रश्नों में है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, नंदेश्वर तारकेश्वर राणा कुंभा को किस प्रशस्ति में कहा गया है? ये वो प्रश्न है जो आपको पांच परसेंट में लेकर के आता है और पांच परसेंट में लेकर के आ रहा है तो ये उसी को ही पांच परसेंट में लाएगा। बहुत ज्यादा ऑथेंटिक पुस्तकों को बहुत ज्यादा गहराई से अगर किसी ने पढ़ा है तो ही ये क्वेश्चन होगा। अब क्या मेरिट बनाने में इस क्वेश्चन का योगदान है क्या? नहीं है। बहुत ध्यान से सुनिएगा जो मैं समझा रहा हूं, नहीं है। हालांकि मैंने राणा कुंभा जो पढ़ाया है उसमें मैंने ये सब चीजें पढ़ाई है, उस स्तर तक की तैयारी करवाई है कि जीरो से लेकर के और ऊपर तक उठा के लेके गया हूं लास्ट तक, उस सर्वोच्च अवस्था तक। लेकिन यह प्रश्न जो है आपको आता है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन इन प्रश्न के पीछे पूरी जो आपकी संपूर्ण तैयारी है, जो 40 से 50 परसेंट विद्यार्थियों को जिस तरह के क्वेश्चन आ रहे थे, जैसे मैंने अभी आपको ये वाला उदाहरण दिया था और एक जो ऊपर था राय सिंह वाला, और अभी आगे भी आपको बता रहा हूं, उन प्रश्नों का सबसे बड़ा योगदान होता है आपके सिलेक्शन में। मतलब ये नंदेश्वर तारकेश्वर है। अब किसी ने अगर मेरे से पढ़ा हुआ है या मान लीजिए आपने बुक में भी पढ़ रखा है और बहुत अच्छी पुस्तक में, तो तो आपसे क्वेश्चन होगा, नहीं तो आपसे नहीं होगा। तो इस तरह के जो प्रश्न होते हैं ये एग्जाम में दो चार क्वेश्चन मान लो, सौ प्रश्न अगर आते हैं तो दो चार क्वेश्चन इस तरह के आते हैं जिनका उत्तर अधिकतर संभावना यह है कि जिसने पेपर बनाया है उसी को ही पता है कि मैंने ये क्वेश्चन कहां से लिया है, क्योंकि जीके का कोई अंत तो है ही नहीं। आपको ये इस तरह का क्वेश्चन आता है, बहुत अच्छी बात है। और यहां तक कि अगर आपकी तैयारी है तो फिर आप ये मान करके चलिए आपको सिर्फ परीक्षा देनी है, उसके बाद में रिजल्ट का आपको वेट ही नहीं करना। इस लेवल तक की तैयारी यहां तक पहुंचना, ये क्वेश्चन जो है ये एक सर्वोच्च अवस्था का क्वेश्चन है ये। अब ऐसा नहीं है कि कोई योगदान नहीं है भाई, अगर किसी का सही है तो उसको बेनिफिट ही है इसमें, लेकिन कोई डायरेक्ट यहां तक तो नहीं पहुंचेगा कि किसी विद्यार्थी को महाराणा प्रताप के घोड़े का क्या नाम था, चेतक, अब यह मालूम नहीं हो और यह पता है कि नंदेश्वर तारकेश्वर किस पर जो है यह है किसकी उपाधि, राणा कुंभा की है, और यह उसको पता हो, ऐसा तो नहीं हो सकता। तैयारी जीरो से होकर के ऊपर की ओर बढ़ेगी। स्टार्टिंग की तैयारी में आता है कि महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम क्या था, चेतक, यह सबको पता है, बच्चे बच्चे की जबान पे है, जिसने कुछ नहीं पढ़ा, जिसका कोई लेना देना नहीं है एग्जाम से, ऐसे इंसान को भी पता है ये चीज। यहां से ये सर्वोच्च अवस्था तक आप पहुंच रहे हो नंदेश्वर तारकेश्वर, उस स्तर तक जाना है। लेकिन अब केवल इस तरह के प्रश्नों के लिए आप अपनी उस 40 से 45 परसेंट के अंदर जो विद्यार्थी आते हैं, जो क्वेश्चन मैंने जैसे ऊपर वाला आपको बताया, उस तैयारी को आप कभी प्रभावित नहीं करना चाहिए, उसको प्रभावित नहीं कर सकते।
कई बार विद्यार्थी क्या करता है, एक दो क्वेश्चन को इस तरह के अगर पेपर में मान लीजिए आ गए तो अब वो उन क्वेश्चनों के लिए बार बार भागा दौड़ करता है और वो इतना प्रयास करता है कि बस मुझे तो अब सारी तैयारी ही यहाँ तक की करनी है। नहीं। तो इस स्तर तक की जो ऊपर वाला क्वेश्चन था, यहाँ तक की तैयारी आपकी ज़रूर होनी चाहिए। इसके आगे का अगर आपको बहुत ज़्यादा भी नहीं आता, पाँच परसेंट और ऊपर तक आप नहीं भी पहुँचते हो तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। वैसे इसका सही उत्तर है कीर्तिस्तंभ प्रशस्ति है। ये बी सही होगा इसका। अब जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन है, आहड़ संस्कृति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़ें। अब ये जो प्रश्न है, ये सिलेक्शन करवाने वाला प्रश्न है। ये ना तो टॉप के उन पाँच परसेंट का क्वेश्चन है कि किसी को आया ही नहीं, पता नहीं कहाँ से आ गया, ऐसा भी नहीं है। और ना ही उन कैटेगरी में आता है कि 95 परसेंट स्टूडेंट इसको सही कर जाएगा, ऐसा नहीं है। यह प्रश्न आपका सही करवाने वाला प्रश्न है मतलब सिलेक्शन करवाने वाला। इस तरह के प्रश्न जिसके सही होंगे, जिसको इतनी अच्छी नॉलेज होगी, वो विद्यार्थी अपना सिलेक्शन करवाएगा। अब क्या है, आहड़ संस्कृति में मुख्य नदी बनास थी, अतः इसे बनास संस्कृति भी कहा जाता है। अब कईयों को पहले यही नहीं समझ में आएगा कि आहड़ तो आयड़ नदी का नाम आता है, अब ये बनास कैसे हो गई? इसका मतलब आपके कंसेप्ट ही क्लियर नहीं है। हम बात कर रहे हैं आहड़ संस्कृति, और आहड़ संस्कृति के अंतर्गत जो आहड़ और इसके आसपास का जो स्थान था, ये गिलुंड वगैरह, ये जो भैंसरोडगढ़, गिलुंड, आहड़ और ये बालाथल, वल्लभनगर, ये जो बागोर वगैरह, ओजियानार, ये कई जो आसपास के स्थान हैं। तो आहड़ संस्कृति जो है, चार, लगभग चार ज़िले जो आज के हैं, जैसे राजसमंद हो गया, ये उदयपुर हो गया, इधर भीलवाड़ा हो गया और इधर चित्तौड़गढ़ हो गया। तो मुख्य रूप से इन क्षेत्र में फैली हुई थी आहड़ संस्कृति। और चूँकि अब आहड़ संस्कृति क्यों नाम दिया है? क्यों? क्योंकि इस संस्कृति में जो सबसे पहला स्थान खोजा गया था, वो था आहड़। जैसे हड़प्पा, जैसे सिंधु घाटी सभ्यता है तो हम उसको हड़प्पा सभ्यता भी बोल देते हैं। क्यों बोलते हैं हड़प्पा सभ्यता? क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता का जो सबसे पहला स्थल खोजा गया था, वो हड़प्पा था। और वैसे ही ये जो संस्कृति है, जो कि कैसी संस्कृति थी, एक ग्रामीण संस्कृति थी। मुख्य रूप से यहाँ कौन सी चीज़ का प्रयोग होता था? तांबे का। और मुख्य रूप से कौन सी नदी बहती थी? वो थी बनास नदी। जैसे सिंधु घाटी सभ्यता में मुख्य नदी सिंधु थी और बाकी उसकी सहायक थी तो मुख्य नदी इस संस्कृति की थी बनास। इसलिए इसे बनास संस्कृति भी कहते हैं। और चूँकि बनास संस्कृति का खोजा गया सबसे पहला स्थल जो था, वो था आहड़, इसलिए इसको आहड़ संस्कृति भी कहते हैं। ये होता है कंसेप्ट क्लियर होना। अब वो जैसे भी आपसे क्वेश्चन घुमा के पूछेगा तो आप उसको क्वेश्चन को सही कर जाओगे।
तो आहड़ संस्कृति में मुख्य नदी बनास थी, अतः इसे बनास संस्कृति भी कहा जाता है। आहड़ स्थल में मृद भांड को मुख्यतः उल्टी तपाई विधि से पकाया जाता था। आहड़ स्थल की बात कर रहे हैं, यहां हमने ऊपर लिखा आहड़ संस्कृति और दूसरे में हम लिखा आहड़ स्थल। अब पर्टिकुलर आहड़ की बात हो रही है, तो जो मर्द भांड थे उसको उल्टी तपाई विधि से पकाते थे। आहड़ स्थल से हमें तांबा गलाने की भट्टियां भी प्राप्त हुई है। आहड़ संस्कृति एक ग्रामीण संस्कृति थी। उपरोक्त में सही कथन का चयन करें, एक दो तीन चार ये सारे ही सही हैं। ये क्वेश्चन मैंने बनाया है आपको चीज को समझाने के लिए कि इस तरह के जो क्वेश्चन होते हैं, आपके सौ प्रश्न अगर एग्जाम में आएंगे तो कम से कम 25 से 30 प्रश्न ऐसे होंगे जो ये वाले होंगे, मतलब इस स्तर के प्रश्न होंगे और यही 25 से 30 क्वेश्चन आपको खींच के लेके जाएंगे सिलेक्शन की तरफ। और कुछ क्वेश्चन बहुत सरल प्रवृत्ति के होंगे, जैसे ये उपाधि कोई किसी की थी या किसका, जैसे मैंने आपको उदाहरण बताया ऊपर राणा सांगा का जो है वो सेनापति कौन था। तो इस तरह के प्रश्न जो है कम से कम 40-45 के आसपास जो है वो क्वेश्चन आते हैं सरल टाइप वाले। अब कईयों के 100 में से 40 से क्वेश्चन सही हो गए शुरू में, तो उनको लगता है कि अब तो बस इतने तो हो ही गए हैं, इतने ही हुए हैं, अब इसके आगे आप 25-30 प्रश्नों तक और पहुंचेंगे तब जाकर के आप अपने सिलेक्शन की तरफ बढ़ेंगे और इन क्वेश्चनों का आप कर जाते हैं तो ये जो 40 और फिर 25-30 ये जो आप ऊपर करके आए हैं जो सिलेक्शन करवाने वाले क्वेश्चन हैं, तब आपका होता है चयन। मैं और अभी उदाहरण दे रहा हूं आपको। अब जैसे बैराठ स्थल किस नदी के किनारे स्थित था, तो क्या होगा इसका, क्या है, कालीबंगा। अब ये कालीबंगा मैंने क्यों लिखा है यहां पे, इसलिए लिखा है, अब आपको भी पता है कि इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है और यह प्रश्न जो है ये सिलेक्शन करवाने वाले प्रश्नों में नहीं है, क्योंकि बहुत ज्यादा सरल प्रवृत्ति के प्रश्नों में आता है। 95% विद्यार्थियों का ये क्वेश्चन सही होगा। पहला ऑप्शन मैंने कालीबंगा लिखा है, कालीबंगा तो एक स्थल है, लेकिन कईयों के दबाव में एग्जाम का प्रेशर इतना ज्यादा होता है, सर एकदम जो है उनका दिमाग सुन्ना हो जाता है और वो बाणगंगा जो है, सही उत्तर तो इसका बाणगंगा है। अब उनको कालीबंगा जो है ये भी बाणगंगा लिखा हुआ नजर आता है और यह हकीकत है, आपके साथ निश्चित रूप से ऐसा हुआ है कि आपको पहला ऑप्शन बैराठ नाम आते ही किस नदी के आपके दिमाग में है बाणगंगा, और आपको कालीबंगा भी वहां एग्जाम में क्या नजर आता है, बाणगंगा लिखा हुआ नजर आता है। तो चार पांच क्वेश्चन तो आप ऐसे गलत करके आ जाते हो। तो कभी भी प्रश्न को पढ़ो, ये बंगा नाम आते ही ऐसा नहीं है कि बाणगंगा लिखा होगा, उसको पहले पढ़ो, उसने लिखा है कालीबंगा है, वो बाणगंगा नहीं लिखा है उसने। आंखों के आगे दिखता नहीं है, अंधेरा सा आ जाता है एग्जाम में, आपको लगेगा कि बाणगंगा लिखा होगा और आपके साथ हुआ भी है।
तो एग्जाम में अगर आप अलर्ट नहीं हो तो ये जो चार पांच क्वेश्चन आप इस तरीके के गलत करके आते हैं, क्या उसकी भरपाई है क्या संभव? नहीं है। बी अलर्ट। एग्जाम को, एग्जाम में अपने दिमाग को, अपनी आंखें, अपने कान, अप, हर चीज बिल्कुल मस्तिष्क अच्छे से उसको ओपन करके बैठिए वहां पे। अब जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैराठ के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़ें। इस तरह का मैटर का प्रश्न, यानी इस स्तर तक आपको किसी प्रश्न का नॉलेज होना ही चाहिए अगर आपको चयन करवाना है तो। चीनी यात्री, अब जैसे ऊपर वाला क्वेश्चन था बाणगंगा वाला, अब अगर वो कोई विद्यार्थी सही करके आया है तो कोई बहुत बड़ा महान काम नहीं हो गया है। आप अपनी पीठ नहीं थपथपा सकते कि देखो मेरा ये क्वेश्चन सही हुआ है, वो उस क्वेश्चन में नहीं है क्योंकि वो 90% का सही ही होगा। चीनी यात्री हैनसांग लगभग छह सौ चौंतीस ईस्वी में यहां पर आता है और बौद्ध मठों की पुष्टि करता है। यहां से शंख लिपि प्राप्त हुई है, जिस तरह शंख होते हैं उस तरह से, लेकिन इसको पढ़ा नहीं जा सका है। कैप्टन बर्ट ने यहां सर्वप्रथम अशोक का भाब्रू शिलालेख खोजा था। यहां से प्राप्त मुद्राओं में 16 मुद्राएं हिंद यवन शासक मिनांडर की हैं। अब बताओ इनमें से कौन सा सही है? तो इसका सही कौन सा हो जाएगा? एक दो तीन चार, ये वाला, ये सारे ही सही हैं। ये ऑप्शन मैंने इसलिए बना के लिखे कि ताकि आप कोई क्वेश्चन पढ़ो तो आपको पता होना चाहिए कि हमें इन चीजों की इतनी नॉलेज है या नहीं है। और खास करके जो सभ्यता स्थल से संबंधित एग्जाम में क्वेश्चन आता है वो इसी तरह के आते हैं, इस तरह से कि आपको उसकी कितनी अच्छे से नॉलेज है। ये प्रश्न जो है ये आपका सिलेक्शन करवाने वाला प्रश्न है। ऐसे प्रश्न एग्जाम में इस स्तर के क्वेश्चन जो है कम से कम 25-30 आते हैं और यही 25-30 आपका सिलेक्शन करवा के ले जाते हैं। और जो सरल टाइप के 40-45 आते हैं वो तो आपके सही होना जरूरी है ही, क्योंकि वहां अगर आपने गड़बड़ कर दी तो उसकी भरपाई नहीं हो सकती। लेकिन सिर्फ उतने ही आपको आते हैं तो भी कोई महान काम नहीं है वो। आप उसके लिए यह नहीं कह सकते कि पता नहीं मैंने कितनी मेहनत की थी वर्षों से। ये प्रश्न जब आपके सही होंगे तब आप कह सकते हैं कि हाँ, मैं पता नहीं कितने समय तक मैंने रात दिन मेहनत की है, जब इन 40-45 से आगे भी बढ़ते हुए आप ये 25-30 सही कर जाते हैं। अब जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरब यात्री अल मसूदी किस गुजर प्रतिहार शासक के समय भारत आता है? यह प्रश्न मैंने अभी एक दो दिन पहले टेलीग्राम पे भी पूछा था। मैं क्वेश्चन वगैरह अपलोड करता रहता हूं, वहां पे मैंने आपको बोल भी रखा है कईयों को, यूट्यूब पे भी कई बार बता रखा है कि आप ज्वाइन कर लें और वहां पर क्वेश्चन वगैरह अपलोड करते रहते हैं तो आपको एक पता चलता रहता है। वहां इस प्रश्न का उत्तर लगभग 60% विद्यार्थियों ने गलत दिया इसका।
और उन्होंने क्या टिकाया? मिहिर भोज। जबकि मिहिर भोज इसका सही उत्तर नहीं है, महिपाल प्रथम इसका सही उत्तर होगा। तो ये प्रश्न एक बहुत अच्छे प्रश्नों में से है। वही जो 25-30 क्वेश्चन बहुत अच्छे स्तर के आते हैं, उन प्रश्नों में आता है ये वाला प्रश्न। तो मैं जो चीज आपको समझाना चाह रहा हूं आज कि इस प्रश्न में ये जो 10 क्वेश्चन आपके सामने है, इन 10 क्वेश्चनों में 4-5 क्वेश्चन ऐसे हैं जो, जैसे मान लीजिए पहला क्वेश्चन हो गया, उसके बाद दूसरा, तीसरा और फिर उसके बाद ये चौथा और चार के लगभग लगभग चार क्वेश्चन। वो चार क्वेश्चन ऐसे हैं जो आप में से हर विद्यार्थी को आते हैं। 10 प्रश्न है, 10 में से 4 नंबर तो सबके आएंगे, लेकिन ये 4 नंबर जो आएंगे ये सिलेक्शन नहीं करवा सकते। केवल 4 आना, आना जरूरी है, लेकिन केवल 4 आना सिलेक्शन नहीं करवा सकता। उसके बाद जो क्वेश्चन मैंने आपको बताए, जैसे ये लास्ट वाला है मीर भोज वाला, ये क्वेश्चन जो है ये, ये वाला हो गया बैराठ वाला। इसके बाद ये बैराठ के संदर्भ में ये हो गया। फिर ये राणा कुंभा द्वारा रचित संगीतराज का कौन सा भाग नहीं है। फिर नंद, फिर इसके अलावा आहड़ संस्कृति वाला प्रश्न हो गया, ये हो गया। ये राय सिंह वाला क्वेश्चन हो गया। ये प्रश्न जो है ये उन क्वेश्चनों में है जो 25 से 30% वाले विद्यार्थी जो हैं जिनको ये प्रश्न आते होंगे। तो सरल भी आ रहे हैं, ये भी आ रहे हैं, तो आपका आंकड़ा पहुंच जाएगा कम से कम 75 से 80% तक। और 75 से 80% नंबर लाना फ़र्स्ट ग्रेड या सेकंड ग्रेड के अंदर आपके 100% सिलेक्शन की गारंटी होता है। और अब 5% के आसपास कोई क्वेश्चन बचा, 5-10% मान लो कोई 100 में से 4-5 क्वेश्चन ऐसे आ गए, उनमें जैसे ये क्वेश्चन है। इस स्तर तक अगर आपकी तैयारी है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आपको ये क्वेश्चन कोई नहीं भी आ रहा है, इस तरह का बिल्कुल कोई हटके आपके पूछे जो आपको नॉर्मली हर ऑथेंटिक पुस्तक में भी नहीं मिलेगा, तो उस क्वेश्चन के लिए भी कोई टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। वो केवल वो एक प्रश्न भी आपका इस तरह का सिलेक्शन नहीं करवा सकता। ठीक है, नंबर बढ़ेंगे, अच्छी बात है, लेकिन जो मैं कहना चाह रहा हूं उस चीज को समझने का प्रयास करना। अब जैसे मान लीजिए ये आजकल प्रश्नों में पूछते हैं कि महाराणा प्रताप के सहयोग जो करता थे कौन थे। अब नॉर्मली जो बुक्स में ऑथेंटिक पुस्तकों में मिलता है वो, अब वो हर बार एक दो नया नाम ऐसा दे देंगे जो किन्हीं ऑथेंटिक पुस्तकों में भी नहीं है। फिर वो पर्टिकुलर अगर मेवाड़ राज्य का इतिहास जैसे गौरीशंकर ओझा ने लिखा तो वो लाएंगे 5 बड़े बड़े वॉल्यूम उसके, उसमें कहीं कोई नाम लिखा होगा वो नाम लिख के दे दिया उसने। तो क्या उस क्वेश्चन के लिए क्या आप पूरी सेना का नाम याद करोगे कि पता नहीं अगली बार और डीपली पूछ लेगा तो मैं सबके नाम याद करके जाऊंगा? नहीं।
तो ये एक परीक्षा का पैटर्न होता है और ये सिलेक्शन करवाने का एक तरीका होता है। तो फिर से मैं एक चीज शॉर्ट में रिपीट कर रहा हूं, 100 प्रश्न में से 40 क्वेश्चन के आसपास ऐसे होंगे जो सबको आते हैं, वो आपके सही होते हैं तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। इसके बाद में 40 के बाद में कम से कम 25-30 क्वेश्चन ऐसे आएंगे जो मैंने आपको जैसे आहड़ वाला बता दिया, बैराठ वाला बता दिया, महिपाल वाला बता दिया, राणा कुंभा वाला बताया। कुछ प्रश्न ऐसे हैं जो उस स्तर के हैं कि आपने वास्तव में मेहनत की थी तो तो वो आपको आते होंगे, नहीं तो फिर वही है कि उनमें तुक्का लगाओ और केवल इन प्रश्नों से संतुष्ट हो जाओ 40 से कि हमारे इतने तो सही थे इसमें। अब वो इतने हर बार ही होंगे वो, और सबके होंगे और जिंदगी भर होंगे, चाहे हमेशा देते रहना पेपर। यहां तक ये वाले सिलेक्शन करवाएंगे। और उसके बाद ऊपर दो चार क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपने कभी सुने भी नहीं, दूर दूर तक आपको कुछ पता नहीं है, तो वैसे प्रश्न भी सिलेक्शन करवाने में कोई बहुत बड़ी उनकी कोई भूमिका नहीं है कि आप उन केवल दो चार क्वेश्चनों के लिए अपनी सारी तैयारी को ही प्रभावित कर दो और इन चीजों को छोड़ दो। आपको शुरुआत एक से करनी पड़ेगी, यानी शुरू के जो 40-45 वो प्रश्न जो कि आसान कह सकते हो, ये वाले प्रश्न इस तरह के, ये आपको आने ही चाहिए। तो जीरो लेवल से तैयारी होती है और आगे आप धीरे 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 आगे से बढ़ते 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 आप सत्तर पिछहत्तर क्वेश्चन तक एक बहुत अच्छे लेवल तक पहुंचते हो, नेगेटिव मार्किंग करने के बाद भी, क्योंकि फ़र्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड के अंदर नेगेटिव मार्किंग है, रीट में नहीं थी लेकिन इनमें है। तो रीट में अगर आपने तुक्के लगाए होंगे तो वो तुक्के तो यहां नहीं चलेंगे, यहां तो जिसको जो आता है वो आता है, नहीं आता तो नहीं आता। तो ये था आज का वीडियो, और मुझे आशा है कि अगर आप इस चीज को समझ आते हैं जो मैंने यहां समझाई है तो यकीनन आपका सिलेक्शन होने से कोई नहीं रोक सकता। और बस बात वही है कि वास्तव में अब और कितने विद्यार्थी हैं जो इस चीज के लिए और मेहनत करेंगे, या केवल वो वहीं खुश हो जाते हैं कि 40 तो सही थे मेरे, या आपको वो है कि कम से कम सत्तर पिछहत्तर तक मुझे पहुंचना है तो मुझे उस स्तर तक भी पहुंचना पड़ेगा। आपको कौन कह रहा है कि 95% करके आओ, कौन कह रहा है कि 95% तो होना ही चाहिए? कोई फ़र्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड क्या कभी गई है कटो पचानवे परसेंट? वही जाती हर बार साठ पैंसठ अड़सठ सत्तर से नीचे नीचे तक लगभग सिमट जाती है कट ऑफ। तो ये मेन बिंदु है। और हर बार एग्जाम में एक दो बिल्कुल नए हटके क्वेश्चन आते हैं। वो मैं भी अगर आप मैं आपके सामने पेपर बनाऊं तो मैं एक दो क्वेश्चन आपको ऐसे दे दूंगा जो आज तक मैंने भी कहीं नहीं आपको पढ़ाया होगा और आपने भी आज तक आपकी जीत, क्योंकि एक एग्जामिनर जानता है कि आपके पास क्या-क्या हो सकता है। क्या आपको लग रहा है कि क्या एग्जामिनर को नहीं पता होगा कि आपके पास क्या-क्या मैटर होगा? उसको यह पता है कि आपके पास क्या-क्या मैटर हो सकता है, कौन-कौन सी गाइड आप पढ़ सकते हो, कौन-कौन सी ऑथेंटिक पुस्तक भी पढ़ सकते हो, मार्केट में कौन-कौन से नोट्स भी आप घर पे लेकर के आ जाओगे, ये भी उसको पता है।
और उसको यह पता है कि मैं ये जो क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, ये उसको आएगा कि नहीं आएगा, कहाँ स्टूडेंट गच्चा खाएगा, कहाँ उसका दिमाग भ्रमित होगा, कहाँ वो बाण गंगा भी उसको कालीबंगा नज़र आएगा, इतना वो डिप्रेशन में होगा, ये सब पता होता है उसको। और उसी के बेस पे वो उस तरह से पेपर तैयार करता है। तो ये है कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें। तो मुझे आशा है आपको निश्चित रूप से इस वीडियो से लाभ होगा और वीडियो आपको कैसा लगा तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक भी किया कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें और इसी तरह से मेहनत करते रहें, तैयारी करते रहें। सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं है, ये मैं फिर से बता रहा हूँ। अगर जी जान से आप मेहनत करेंगे तो तो सिलेक्शन होगा और नहीं तो फिर वही है कि दुनिया की भीड़ में खो जाओ और हर बार एक निराशा के साथ में फिर वो तैयारी वापस करूँ। क्योंकि एक चीज हमेशा ध्यान रखिएगा, चाहे लास्ट में कुछ भी होता हो, चाहे पेपर कितना भी हार्ड आ जाए, पेपर कितना भी आसान आ जाए, वो सीटें हमेशा फुल होती है। जैसे कई बार पेपर ज्यादा आसान आ गया तो विद्यार्थी कह देता है मैंने तो बहुत हार्ड तैयारी कर ली थी, जैसा रीट में काफी विद्यार्थी, हजारों विद्यार्थी कह रहे हैं, पेपर ही आसान आ गया, हमने तो बहुत ज्यादा हाई लेवल की तैयारी की थी। क्यों? मैंने तो नहीं बोला था आपको कि आप उस हाई लेवल की तैयारी करो। तैयारी का एक सही तरीका होता है, अगर आपको सही पैटर्न मालूम हो तो आप 50% तो सफलता आपके उसी टाइम ही हाथ लग जाती है। तो आप एक्सक्यूज नहीं ले सकते। आप जैसे मान लो जो विद्यार्थी कह भी रहे हैं कि पेपर रीट का आसान था और हमने तो तैयारी हार्ड की थी इसलिए नहीं हुआ, क्या ये एक्सक्यूज आपके कोई काम का है ये? या पेपर अगर मान लीजिए हार्ड आता, अब 2016 वाली वैकेंसी थी वो 17 वाली रीट की, उसमें साइको जो बाल विकास था वो बहुत अच्छे स्तर का पेपर था। पहली बार राजस्थान के अंदर रीट के पेपर में इतनी अच्छी कभी बाल विकास आई थी। तो बहुत सारे विद्यार्थी उसमें ऐसे अटके गए, इन्होंने तो हार्ड पूछ ली, जितने भी कोचिंग संस्थान थे सारे फेल हो गए कोचिंग संस्थान, क्योंकि हमें तो कोचिंग वालों ने कुछ पढ़ाया नहीं था, वो तो आसान आसान पढ़ाया और पेपर इस स्तर का आ गया। आप जिंदगी भर चाहे किसी पर भी आक्षेप करो, ले दे के बात यह कि नुकसान आखिर आपका है। आत्मदीपो भव, जब तक आप खुद अच्छे से जी जान से समर्पित होकर के तैयारी नहीं करोगे तो लास्ट में फिर वही होता है कि किसी ना किसी का आपको कोई ना कोई एक्सक्यूज लेना पड़ता है कि इस वजह से मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ। और इस दुनिया को आपकी वजह से कोई मतलब नहीं है, कोई लेना देना नहीं है। आपसे सिर्फ इतना पूछेंगे, जिस दिन रिजल्ट आएगा सिर्फ ये पूछेंगे सिलेक्शन हुआ या नहीं, बस। अब आपने कितनी मेहनत की थी कि नहीं की थी वो आपसे कोई पूछने वाला नहीं है और कोई भी आपको देखने वाला नहीं है। तो थोड़ी मैच्योरिटी लाएँ अपने अंदर और जी जान से समर्पित होकर के तैयारी करें, तो फिर देखिए क्या मजा आता है सिलेक्शन होने का, और वो भी अच्छी रैंक के साथ। तो आज के वीडियो में इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।